दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग समांतर स्रेडी का यानवापद ग्याद करना सीखेंगे यानवापद मतलब ऐसे ही आपको सवाल देदेगा यानि ऐसे ही आपको समांतर स्रेडी देदेगा और आप से कहेगा कि इस 16 रेड़ी का दसंवापद ग्याद कीजिए तो यहां पे मैं उसी को बताने जा रहा हुं कि किस तरीके से ऐसे सवालों को हल किया जाता है तो आपको ये वीडियो पूरा ध्यान से समझना है ठीक है क्यों समझना है क्योंकि इस तरह के जितने भी सवाल होते हैं उसको आप लोग जो मैं बिदी बताने जा रहा हूं बिल्कुल उसी बिदी से हल करेंगे तो सारा सवाल हल हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के सवालों में देखिए ऐसे ही दिया रहता है यानि कि AP दे देगा यानि कि ये समांतर स्रेडी है पहले इसमें बोल दिया गया है कि ये समांतर स्रेडी है और इसका दसवापद ग्यात किजिए तो सुरू में दो या तीन पद ऐसे दिया रहता है और को देगा कि इसका दसमापद ग्यात कीजे, बीसमापद ग्यात कीजे, कुछ भी बोल दे तो चली हम इसको हलकाना समझते हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे देखिए तो सबसे पहले इस समांतर स्रेडी का पहला पद लिखते हैं तो पहला पद को लिखने के लिए हम लोग इसको ए से दर्शाते हैं पहला पद को, तो पहला पद हो जाएगा ए बराबर दो देखिए पद जब इस सब्द पुरियों हो, तो पद का मतलब संख्या होता है संख्या कौन सा होगा वह हमसे पूछा गया है तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे ए बराबर दो यह पौली संख्या है यानि कि प्रथम पद है ठीक है तो ए बराबर दो हो गया अब हम लोग डी कमान निकाल लेते हैं तो दिखें डी कमान क्या होता है यह सारवांतर होता है तो D कमान निकालने के लिए हम लोग सुरू के दो अंक ले लेते हैं, दो संख्या, फिर अगली संख्या में से पिछली संख्या को गटाते हैं, तो अगली संख्या साथ है, पिछली संख्या दो है, तो साथ में से दो गटा कितना आ गया, पांच आ गया, तो D बराबर कितना आ यानि ळी नहीं करेंगे मतलब बहुत लोग दो में से साथ गटा देटे ऐसा नहीं आपको हमेशा अगली संख्या में से पिछली संख्या घटाना है ठीक है तो गाउना है और इसके पंदरावा पद ग्यात किजिए तो यहन बराबर 15 हो जाता तो यहाँ पे चुकि दसवा पद पुछा है तो यहन बराबर 10 हो जाएगा ठीक है तो शुरू में सबसे पहले आपको प्रत्खम पद लिख लेना है सरवांतर लिख लेना है फिर n कमान लिख लेना है अब हम लोग आते हैं फार्मूले पर तो देखिए ये फार्मूला होता है फार्मूला क्या होता है अन बराबर a प्लस n-1 इन्टू डी तो सबसे पहले आपको ये फार्मूला याद करना पड़ेगा और इस वीडियो में आप तो ये सीखी जाएंगे कि इसका प्रयोग कैसे करना है ठीक है तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ ए जो है समांतर स्रेडी का प्रतम पद होता है एन जो होता है कौन सा पद निकालना है कौन से संख्या निकालना है वह यहन का मान होता है यह से यहाप यहन बराबर दस है डी तो आपको पता है यह सरवांतर होता है लेकिन एन क्या होता है देखीए, यह समझना सबसे मयतफोड है, तो An को हमलोग कहते हैं, यनवा पद, ठीक है? An को हमलोग कहते हैं, यनवा पद, इसमें थोड़ा सा आप और अच्छे से समाझे लेजिए, इधर मैं समझा देता हूँ, अपको देखें यनवा पद, एन मतलब यनवा पद होता है तो यन के जग हम बारी-बारी से संख्या रख सकते हैं तो जैसे एन, एन बराबर अगर हम एक रखेंगे तो यह हो जाएगा एवन, ठीक है? तो एवन का मतलब होता है कि प्रथम पद प्रथम पद या फिर पहली संख्या तो आप लोग कहेंगे कि पहली संख्या को तो एसे दर्शाया जाता है, एसे दिखाया जाता है तो देखिए पहली वाली संख्या को एवन से भी दिखाया जाता है, एसे भी दिखाया जाता है दोनों इस सही है वैसे यन बराबर 2 रख दें तो A2 हो जाएगा यानि कि दूसरी वली संख्या को A2 से दर्शाते हैं यानि कि इस समानतर स्रेडी में देखा जाए तो A1 बराबर किया हो जाएगा 2 हो जाएगा A2 बराबर 7 हो जाएगा अगर a3 देखें तो a3 बराबर 12 हो जाएगा ठीक है? यानि कि नीचे आप लोग देख सकते हैं कि नीचे वाला अंक बदलता है कि वाला और a का a वैसे ही रहता है ठीक है? आयोप आपको यतना समझ आ गया होगा तो बस इसी फार्मूले में यहन बराबर 10 रख देजिए तो यहाँ पर भी यहन बराबर 10 रखेंगे ना तो यह हो जाएगा a10 बराबर a कामांद 2 है तो यहाँ से 2 रख लिजिए पलस n-1, n कामांद 10 है तो यहाँ पे 10 रख लिजिए मैं आपको बता देता हूँ, तो यहां फि मैं A के जगा दो रख दूं, तो क्या होगा? गलत हो जाएगा, क्यों गलत होगा? देखिए, यह जब भी आता है, एक अई साथ आता है, यह A इन जो है, यह A का ही साथ आता है, हमेशा किवल an का मान बदलता इसमे ए का मान नहीं बदलता मतलब a के जग़ा हम कोई अंक नहीं रख सकते ह। क्योंकि इसका मतलब हionar पद, a1 बराबर हो गए पहले संख्या, a2 बराबर हो गए दूसरी वली संख्या ये बस दर्साने का तरीका है इस A के जगा कोई मान रही रखता है हम लोग जैसे A बराबर मैंने 2 अगर रख दिया तो ये कुछ इस तरीके सो जाएगा ना 2, 1, फिर 2 का 2, फिर 2, 3 तो ये इसका कोई मतलब है, कुछ नहीं ऐसे कुछ भी क्या होता है, कुछ भी नहीं होता है ठीक है, तो ये बस दर्साने का तरीका है तो देखे, A10 मतलब ये दसमा पद हो गया दसमा संख्या जैसे यहाँ पर दूसरी संख्या था A2 था तो A1 था तो पहली संख्या था और ये 3 था तो तीसरी संख्या दर्स आने का तरीगा था वो ऐसे 18 आगा जानी कि ये 10 मा संख्या आएगा तो इसी को अल कर लेते हैं तो ये हो जाएगा 2 प्लस 10 में से 1 घटा 9 अब चुकि 9 कोश्टक में आएगा ना इस तरह से और ये होगे 5 तो 2 प्लस अब इन दोने के बीच कोई चीन नहीं तलब गुड़ा का चीन नहीं ठीक है जब बीच में कोई चीन नहीं रहता तो गुड़ा रहता है तो 9 गुड़ा 5 9 पचे 45 हो गया और 45 में 2 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा ये हो जाएगा 47 यानि कि 10 कमान 47 हो गया अभी ये आंस्वर नहीं आया है अभी आपको इसके नीचे आपको ये लिखना पड़ेगा अच्छे से अतर दी वी एपी का दसमापद 47 है आपको ये लाश्ट में लिखना पड़ेगा अब जाकर के ये पूरी तरह से सवाल हल हो गया है तो दोस्तों इस वी फार्मूले को याद कर लेना है और इसी फार्मूले में सब कमान रख लेना है फिर दिके आंस्वर आजाएका बस